Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. Friends, तो आज की इस वीडियो में सीखने वाले हैं इस तरह के प्रश्नों को हल कैसे करते हैं। जैसा कि प्रश्न दिया हुआ है, पंद्रह पुस्तकों का मूल्य सात सौ पचास रुपया है, तो तीन पुस्तकों का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो इस वाले प्रश्न को यहाँ पर हल करने के लिए सीखने वाले हैं। तो अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ पर इसको बनाते हैं। देखिए प्रश्न पहले बढ़िया से समझ लेना है। पंद्रह पुस्तकों का मूल्य है जो सात सौ पचास रुपया है। तो यहाँ से सबसे पहले एक पुस्तक का मूल्य ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर लिखना है चूँकि पंद्रह पुस्तकों का मूल्य बराबर सात सौ पचास, यानी कि पंद्रह पुस्तक का मूल्य है जो सात सौ पचास रुपया है। फिर लिखना इसलिए एक पुस्तक का मूल्य बराबर, एक पुस्तक यहाँ पर मूल्य ज्ञात करने के लिए सात सौ पचास में पंद्रह से भाग दे देंगे। तो लिखेंगे सात सौ पचास और बट्टा पंद्रह और यहाँ पर इसको भाग देंगे। तो देखिए पंद्रह से एक कट जाएगा सात सौ पचास पचास बार में। चलिए यहाँ पर देखिए एक पुस्तक का मूल्य ज्ञात हो गया कि एक पुस्तक का मूल्य पचास रुपया है। तो उसी तरह से तीन पुस्तकों का मूल्य ज्ञात करना है। तो फिर यहाँ पर लिखना है फिर तीन पुस्तकों का मूल्य बराबर, एक पुस्तक का मूल्य पचास रुपया है तो यहाँ पर पचास लिखेंगे और ज्ञात करना है तीन पुस्तकों का मूल्य, तो यहाँ पर तीन से गुना कर देंगे। देखिए अगर पचास में तीन से गुना करेंगे तो यहाँ पर डेढ़ सौ होगा, यानी कि तीन पुस्तकों का मूल्य कितना हो जाएगा तो डेढ़ सौ रुपया, ये यहाँ पर आंसर हो जाएगा। चलिए तो इसी तरह के एक और प्रश्न को देखते हैं। देखिए इस प्रश्न में क्या दिया हुआ है, बीस पुस्तकों का मूल्य एक हज़ार रुपया है तो पाँच पुस्तकों का मूल्य ज्ञात करें। तो यहाँ पर सबसे पहले एक पुस्तक का मूल्य ज्ञात कर लेंगे और फिर पाँच से गुना कर देंगे। तो यहाँ पर लिखना है चूँकि बीस पुस्तकों का मूल्य बराबर, बीस पुस्तकों का मूल्य कितना है तो एक हज़ार, तो यहाँ पर एक हज़ार लिखेंगे। चलिए यहाँ से एक पुस्तक का मूल्य ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर लिखना है इसलिए एक पुस्तक का मूल्य बराबर, एक पुस्तक का मूल्य ज्ञात करने के लिए एक हज़ार में यहाँ पर जो बीस है उसे यहाँ पर भागा देंगे। तो देखिए यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और दो से सौ कट जाएगा पचास बार में, यानी कि एक पुस्तक का मूल्य कितना है पचास रुपया है। तो हमें ज्ञात करना है पांच पुस्तकों का मूल्य। तो यहाँ पर लिखना है फिर पांच पुस्तकों का मूल्य बराबर, देखिए यहाँ पर एक पुस्तक का मूल्य पचास रुपया है और पाँच पुस्तक है, तो यहाँ पर लिखेंगे पचास गुना, एक पुस्तक का दाम पचास रुपया है और हमें पाँच पुस्तक का दाम ज्ञात करना है, तो यहाँ पर पाँच से गुना कर देंगे। तो देखिए पाँच से जब पचास में गुना करेंगे तो यहाँ पर दो सौ पचास आ जाएगा, यानी कि पाँच पुस्तकों का मूल्य कितना हो जाएगा दो सौ पचास, ये यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इसी तरह के प्रश्नों का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।